अब देखेंगे जल्दी जल्दी खबरे बुलंद शहर के SSP वैभव प्रिश्न, SPCT, COCT सहित दो ठानों के SO समेट कुल साथ को निलम बित किया गया है गौर्टलब है कि घचना के बाद बनते राजुनितिक दबाव के बीच स्यम अखिलेश रादव ने खुद मामले का संग्यान लिया था और कारवाई के लिए 24 घंटे का वक्त दिया था वही रेप प्रिड़िता नाबालिक लड़की के पिता ने कहा कि अगर दोशियों को तीन महीने के अंदर सजाग ने ही दिलाई गई तो उनका पूरा परिवार आत्मा हत्या कर लेगा बुलन शहर गैंगरेप केस को लेका लोकसभा राजसभा में हंगामा हो सकता है सूत्रों के मुताबिक बीजेपी इस मुद्दे को लोकसभा में शुन्य काल के दौरान उठाएगी जबकि मायावती की पार्टी बसपा इस मामले को राजसभा में उठाएगी सरकार रिन वसूली कानूनों को मजबूत करने के लिए प्रस्तावित एक संशोधन विधायक को आज लोकसभा में चर्चा और पारित कराने के लिए करेगी इसका मकसद देश में कारुबार सुगमता को बढ़ावा देना है सरकार राजसभा में जियस्टी बिल पेश करने की तयारी में भी है जियस्टी बिल पेश करने से पहले प्रधान मंत्री मोदी अपनी तयारी में कोई कसन नहीं चोना चाहते पिया मोदी ने जुयस्टी बिल को लेकर अपनी रणीती को अंतिम रूप देने के लिए वरिष्ट मंत्रियों के साथ बैठकी तालिबान ने अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में विदेशियों के लिए बने गैस्ट हाउस पर विस्पोटकों से भरे ट्रक से हमला किया गया इस हमले में किसी नागरिक या विदेशी के हता हत होने की खबर नहीं है लेकिन थानिय मीडिया के मताबिक दो फिदाइन हमलावरों को मार गिराया गया है इस हमले से कुछ दिन पहले अफगान राजधानी में बीते 15 साल का सबसे घातक हमला हुआ था सबाहुए विस्पोट की आवाज पूरे शेहर में सुनी थी एक सेक्योरिटी आफिसर ने बताया विस्पोट को से भरे एक ट्रक ने नौर्ट गेट गेट हाउस के प्रवेश दुआर पर हमला किया गया नौर्ट गेट उत्तर काबुल में अमेरिका दुआरा संचौलिद बगराम एबेस के पास ठित है और यहां विदेशी कॉंट्रैक्टर रहते हैं तालिबान ने कहा कि अमेरिकी घूस पेट टोक के गैस हाउस पर ट्रक बम हमले के जरिए उसके लड़ाकों को रॉकेट चालिट ग्रेनिट और छोधे हतिया लेकर इस प्रतिष्ट खान में जिसने काम मौका मिल गया इसलाम की मनमानी वेक्या करने वाले जाके नाइक के खिलाफ मामला दर्च करने के लिए सुरक्षा एजिंसियों ने आतंकी गतिवीदियों के आरोपी 55 लोगों की लिस्ट बनाई है पिछले एक दश्रक में देश भर में गिरफतार किये गए इन लोगों ने जाके नाइक के भाशनों से प्रेरित होने की बात कबूल की है गौर्टलब है कि जुलाई महिने में ठाका कैफे में हुए आतंकी हमने में सामिल एक आतंकी के जाकर से प्रेरित होने की बाध सामने आई थी इसके बाद ग्रिया मंत्राले ने सुरक्ष एजंसियों को जाकर नाइक की कुंडली खंगालने को कहा था ताकि नाइक के खिलाफ मामला दर्च किया जा सके आतंकी संगचन लश्कर इताईबा के चीफ हाफिस सईद ने पाकिस्तान सरकार से कहा है कि भारत के ग्रिया मंत्री राजनात सिंख को सार्क सम्मेलन में शामिल होने के लिए पाकिस्तान ना आने दिया जाए राजनात को सार्क सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए 3 अगस्त को पाकिस्तान जोना है जमात ए इसलामी ने हाली में कश्मीर मुद्दे पर All Parties Conference बुलाई थी जुसमें कहा गया कि भारत सरकार कश्मीरियों के आजादी के संघर्ष को आतंगवात का नाम दे कर संयुक्त राष्ट्रे संघ और अंतराष्ट्रे समुदाएं का इस मुद्दे से ध्यान हचाने की कोशिश कर रही है हफिसाई ने अपनी सरकार और कारुबारियों को सलहदी की भारत के साथ सभी कारोबारी गतिवीदियों को कश्मीर के आजाद होने तक बंद रखा जाना चाहिए साथी पाक पीएम नवाज शरीव से अपिल की है कि राजनाच सिंख को मुल्क में ना आने दिया जाए सौधी अरब में नौकरी छुन जाने के बाद बेरोजगारी और खाने के संकट से जूज रहे भारतियों को भारतिया वानिजे दुतावास ने रविवार को भोजन मुहिया करा कर राहत प्रदान की दुतावास ने ट्विच कर इसकी जानकारी दे दूसरी तरफ प्रभावित भारतियों को इस संकट से उभरने के लिए अगले कुछ दिनों में केंद्रे विदेश राजिमंत्री वीके सिंग भी खाड़ी देशों का रुख करेंगे जदा में इस हित भारतिया वानीजेद उतवास ने ट्विच का ज़ानकारी दी कि वानीजेद उतवास ने भारतिया समुदाई के साथ मिलका भोजन वितरन का कारे सुभा तड़के दो बज का 45 मिनिट पर पूरा किया बताया कि भोजन वितरन के लिए पांच केंप लगाए गए थे सरकान जनुता को बड़ी राहा देते हुए पेट्रोल और डीजल के दामों में भारी कटोटी की है जहां पेट्रोल की कीमत में एक दशवलव चार दो रुपाई की कटोटी की गई है वही डीजल दो दशवलव सुन्ने एक रुपे सस्ता हुआ है ये कीमत आधिराज से लागू हो गई है अंतराश्टे बाजार में लगातार गिरते कच्चे तेल के दामों के वजह से पेट्चूल और डीजल के दामों में कटोटी की गई है गौरतलब है कि तेल कंपनी और सरकार महीने में दो बार तेल की कीमतों की समिक्षा करती है और इसके बाद इनके मूले का निर्धारन करती है 9000 करों रुपाई के लोन धुका धड़ी के आरोपी विजए मालिया की 700 करों रुपाई से अधिक्त की सम्पती अगले मा निलाम की जाएगी इसमें दिवालिया हो चुकी किंग फिशर एलाइंस के सोफे से लेकर मालिया का नीजी विमान तक शामिल है एरपोर्ट के पास फिट एलाइंस के मुखाले किंग फिशर हाउस के फरनीचर कार महंगे सोफे यहां तक की एक बात रोग जी भी निलामी की ड्राइगी इसके लावा गोवा में फिट किंग फिशर विला अन्ले ब्रांड और ट्रेड मार्क की भी निलामी होगी गोवा के विला में अक्सर माल्या की पार्टी आयोजित होती थी कर प्रशासन और बैंकों की ओर से माल्या की संपती निलाम करने की यह दूसरी कोशिश है इसे पहले इन समानों की निलामी में उच्चे तुब बोली नहीं लगी थी मायवती के खिलाफ अभधर टिपनी करने वारे देशरंक सिंख की पतनी स्वाती सिंख के बयान के बाद लखनव की हजरत गंच पुलिस ने बियस पी नेताओं की खिलाफ पॉस्पो एक्स लगा दिया है बस्पा नेता नसीमुद्दिन सिद्की समेथ अन्य कारिकरताओं के खिलाफ दर्जुक अदमे में पॉस्पो एक्स की धारा ग्यारा एक ही बडोतरी की गई है बस्पा द्वारा लखनव में प्रदर्शन के दोरान बीजेपी के पूर्फ उपाध्यक्ष दैशरंकर सिंग की पतनी और बेटी के खिलाफ की गया भद्र टिपनी के मामने में रविवार को पुलिस ने स्वाती सिंग और दैशरंकर की मात तेतर देवी का बयान दर्ज किय स्वाती सिंग ने आरोपियों की गिरफतारी की मांगती है वही स्वाती ने पती दैशरंकर सिंग की गिरफतारी के बारे में पूछ जाने पर कहा कि वो अपने पती की लड़ाई नहीं बलकि अपनी लड़ाई लड़ ही है अमादी पादी पंजा विधान सवाचिनाव के मद्दे नजार उमिदवारों की पहली सूचिया जारी कर सकती है सूतरों के मताबिक इसे 25-40 उमिदवारों को जगा दी जाने की तैयारी है उमिदवारों के नाम पर आखिरी पैसला पाटी की राजुनितिक मामलों की समीती को लेना है सूतरों के मताबिक रविवार को मुखे मंतरी अर्विन केजरिवाल के घर पर पी ए सी की एक महतपून बैठक हुई उमिदवारों के चैन के लिए बकायदा स्क्रीनिंग कमिटी बनाई गई है हाली में आम आदिम पार्टी की पंजब टीन में लगभग 44 उमिदवारों की एक लिस्ट पी ए सी को भेची थी उमिदवारों के चैन में हर सीट पर 4-5 नामों को शामिल किया गया है जिसमें पाजी के ओर से इन सभी नामों की सगहन चानबीन की गई है वरिष्ट वकील और आम आदिम पार्टी के संस्थापक सदसे रहे शान्ती बूशन ने दिल्ली के सीन केजरिवाल पर निशाना साथते हुए कहा कि उनका दमाग खराब हो गया है वे दिन रात नरेंद्र मोदी को गाली देते रहते हैं हाले में केजरिवाल दुआरा पिये मोदी को लेकर दिये गए बयान पर शान्ती बूशन ने कहा कि केजरिवाल का मोदी पर हत्या कराने वाला बयान मनिश्ट सूधिया का आइडिया था केजरिवाल के पूर्व साथ ही ने कहा की वे केजरिवाल को ठीक से नहीं पहचान पाए उसने आमादी पार्टी को सिंगल मैन पार्टी बना दिया है केजरिवाल के पास मोदी को गाली देने का यही काम रहे गया है NSG में परमानू अप्रसार संधी NPT का हवाला देकर भारत की सदस्ता का विरोध करने वाले चीन ने खुद इसका उलंगन किया है ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने 2010 में हुए NPT Review Conference के दौरान रखे गए प्रस्ताव का उलंगन करते हुए पाकिस्तान को न्यूकलियर रियाक्ट मुहिया कराए है ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक चीन में 2010 में हुए NPT Review Conference के दौरान रखे गए प्रस्ताव का उलंगन करते हुए पाकिस्तान को न्यूक्लियर रियाक्टर मुहिया करा हैं इस बात का खुलासा Arms Control Association द्वारा जारी किये गए हालिया रिपोर्ट में हुआ है A.C.A. ने पाक चीन के बीच हुए इस डील को N.P.T. का उलंगन करा दिया है रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान जैसा देश जो की अंतराश्चे परमानू उर्जा एजंसी के तैमानकों के तहत नहीं आता उसे रियाक्टर्स मुहिया कराना सीधे तौर पर N.P.T. का उलंगन होगा रिपोर्ट में कहा पाकिस्तान जैसा देश जो की अंतराज से परमानू उर्जा एजिंसी के तैय मानकों के तेहत नहीं आता उसे रियाक्टर्स मुजिया कराना सीधे तौर पर NPP का उनंगन है उत्रक हंड के छे जिलों में अगले 24 घंटे भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग के मुताबिक अन्ने हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है नहरादुन सहित प्रदेश में कई हिस्सों में रविवार को अच्छी बारिश हुई राजधानी के आदे हिस्से में दिन में करीब 10 मीमी बारिश के बाद शांद को पूरे शेहर में बारिश थोने से मौसम अन्दा हो गया मौसम विभाग के में देशक विकरम सिंग में बताया किनैनिताल, अलमोडा, उद्धम, सिंग, नगार, पोड़ी, देहरादुन और हरिदवार में सोंवार की सुभा से आगामी 24 घंदे भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है उन्होंने बताया कि कई स्थानों पर बारिश से बचाव के लिए अपील की गई है प्रदेश सरकार को भी आगा किया गया है राजधानी में बादल चाय रही है, कई जगाओं पर बारिश होगी लोकेश राहुल के करियर के तीसरे शतक की बदावलत भार्टिय क्रिकेट टीम ने शवबीना पार्ट मैदान पर वेस्टन डीज के साथ जारी चार मैचों की सीरीज के पहले टेस्ट के दूसरे दिर रविवार का खेल खतम होने तक अपनी पहली पारी में पांच विकेट के नुकसान पर 358 रन बना लिये है भारत को पहली पारी के अधार पर 162 रनों की बड़त मिली है उसने मेजबान टीम की पहली पारी 196 रनों पार समेट दी थी दिन का खेल खतम होने तक उपकप्तान अजिंग रहाने 42 और रिदिमान साहा 17 रन बना कर नाबाद लोटे दोनों के बीच छटे विकेट के लिए 31 रनों की साज़िदारी हो चुकी है भारत ने 125 ओवरों का सामना किया है भारत ने पहले दिन स्टम्स तक एक विकेट के नुकसान पर 126 रन बनाए थी दिन का खेल खतम होने तक राहुल पक्चतर और चेतेशवर पुजारा 18 रनों पर नाबाद लोटे स्पेन की सेमी हाइ स्टीड टेल्को ट्रेन का आज नई दिल्ली और मुंबाई सेंट्रल के बीच पहला ट्राइल शुरू हो गया है टेल्को ट्रेन आज शाम 7 बज़ कर 55 मिनित पर नई दिल्ली से मुंबाई सेंट्रल के लिए रवाना की जाईगी ट्राइल के दोरान इस ट्रेन पर आदी एस ओ के इंजिनियर रेलवे की अधिकारी और स्पेन से आए इंजिनियर्स की टीम रहेगी नई दिल्ली से चल कर पलवल मतुरा कोटा रतलाम सूरत होते हुए स्पैनिश डिबो की ये ट्रेन दो अगस्त को सुभा 10 बजे मुंबाई सेंट्रल पहुच जाएगी नई दिल्ली मुंबाई सेंट्रल रेलवे स्टेशन के बीच टेलवो ट्रेन का पहला ट्राइल रन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिक्तम स्पीट से होगा बही पीन अगस्त को मुंबई सेंट्रल नई दिली के बीच का दूसरा ट्राइल रन भी 130 किलो मीटर प्रती घंटे की स्पीप से ही होगा खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरे हम आप तक पचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फोन के माध हम से तो आप जुड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार